दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे Antarctica के बारे में, जो कि बर्फ़ से ढका हुआ है। ये तीन ओशियन से घिरा हुआ है। कौन कौन से? Atlantic Ocean, Indian Ocean and Pacific Ocean. और इस कॉन्टिनेंट को हम डायनेमिक या एक्टिव कॉन्टिनेंट भी कहते हैं। ऐसा क्यों है? क्योंकि इसका शेप जो है वो चेंज हो जाता है। गर्मियों में बर्फ़ पिघल जाती है, जिसकी वजह से इसका शेप चेंज हो जाता है, तो इसलिए इसको एक्टिव कॉन्टिनेंट भी बोला जाता है। यहाँ पर भारत के दो रिसर्च सेंटर्स हैं, क्योंकि तीसरा दक्षिण गंगोत्री जो कि 1983 में बनाया गया था, उसको डीकमीशन कर दिया गया है। तो आप देख सकते हैं मैत्री और भारती दो अभी एक्टिव हैं। देख सकते हैं जो भारती सेंटर है, रिसर्च सेंटर, उसकी तस्वीर है। अब यहाँ पे जो बर्ड्स पाई जाती हैं वो मेनली हैं पेंगुइन और एल्बाट्रॉस। एल्बाट्रॉस जो कि बहुत उड़ान भरने में बहुत ही माहिर होती हैं। तो धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए।